नमस्कार दोस्तों, जेनेसिस आईएस में आपका स्वागत है देखिए दोस्तों, अभी हाल में ही, कल ही, कल परसो ही UPSC की तरफ से एक प्रपोजल आया है D.O.P.T. को यानि गवर्वर्मेंट को जिसमें ये कहा गया है कि UPSC में मात्र कैंडिडेट के द्वारा की तरफ से वैसे ही Disapprove किया जाएगा, approve नहीं किया जाएगा जैसे कि नीती आयोग के द्वारा उम्र कम करने वाले मामले में सरकार ने नीती आयोग के प्रपोजल को नहीं माना क्योंकि मात्र फार्म भरने से ही प्रयास की गिंती करना आपने आप में एक हास्यास्पत कदम है ये बेहद आश्चरजनक विशाय है कि कैसे किस व्यक्ति ने या किन लोगों ने किस संगठन ने इस तरह का प्रपोजल डियोपीटी यानि गौवर्नमेंट को भेजा है गौवर्नमेंट द्वारा इसको मानना यानि डियोपीटी द्वारा इसको मानना बिलकुल ही संभव नहीं लग रहा है एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में तो बिलकुल संभव नहीं लग रहा है और ये कहीं से भी किसी भी तरीके से यह एक लोजिकल बात नहीं लगती है कि कोई व्यक्ति या कोई कैंडिडेट करेगी इसलिए इसके बारे में जो हला मचा है आप लोग बिलकुल न सोचें आप लोग अपनी तयारी पर ध्यान दे कहीं ऐसा कुछ नहीं होने वाला है इस तरह के मुर्खता पूर्ण प्रपोजल टाइम टू टाइम आते रहते हैं और यह चलता रहता है इसमें कुछ भी न नहीं होगा आप लोग अपनी तयारी पर ध्यान दे फार्म भरना मात्र प्रयास नहीं माना जाएगा जैसा कि हमने अपने वीडियो में पहले बताया था कि नीती आयोग द्वारा दिया गया 27 वर्स वाला प्रपोजल नहीं माना जाएगा और ठीक हो ऐसे ही हुआ इस मामले में भी यही होने जा रहा है धन्यवाद मित्रो नमस्कार